Hello students, this is video number eight of laws of motion और आज हम स्टडी करेंगे इसमें EQUILUBRIUM of FORCES। EQUILUBRIUM of FORCES मतलब कि बॉडीज कुछ EQUILUBRIUM में होंगी, मतलब उन पे नेट फोर्स जीरो है in both in horizontal and both in horizontal and vertical direction, hence they are in EQUILIBRIUM, they, they don't produce any acceleration in them. और फिर उसको यूज करके हमने कुछ चीजें फाइंड करनी होंगी, वो मैं आपको क्वेश्चन के थ्रू ही एक्सप्लेन करता हूँ। This is our problem number one. इसमें बोला गया कि ये जो दो स्ट्रिंग्स हैं जिनके थ्रू आप देख सकते हो ना इस डायग्राम को, ये दो स्ट्रिंग्स हैं और इनके थ्रू एक फाइव केजी का ब्लॉक ऐसे रेस्ट पे पड़ा है, EQUILUBRIUM में पड़ा है। रेस्ट नहीं बोलना है आपने, EQUILUBRIUM वर्ड बोलोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। It is in EQUILIBRIUM. जो जो मुझे डेटा यहाँ गिवन है वो मुझे मालूम है। मुझे यहाँ फाइंड टेंशंस है, क्वेश्चन है find tensions in the string, आप लिख लेना, मैं नहीं लिख रहा हूँ। Find tensions in the string, ठीक है। Tensions in the string find करने के लिए पहली बात यह कि टेंशंस कहाँ बनेंगी वो बना लेते हैं। आपको मैंने बताया है टेंशंस कैसे निकलती हैं, हमेशा ये इधर से बाहर निकलेगी। This is tension, let it be tension T one. बताया है मैंने आपको डायरेक्शंस कैसे बनाते हैं इसकी, ठीक है। It tries to, it tries to reduce the length of the string, ठीक है। एक सिंपल लैंग्वेज में यहाँ से बाहर की तरफ, जिस पॉइंट से बना रहे हो ना उधर से बाहर की तरफ, इधर से बना रहे हो तो इधर से भी बाहर की तरफ, ठीक है। ये बाहर की तरफ, यहाँ से निकलेगी बाहर, जिस पॉइंट से दिख-, देख रहे हो उस पॉइंट से बाहर की तरफ, फाइन। और इधर भी ऐसे ही ये टेंशन, ये आपने एरो बनाने की जरूरत नहीं होती, बस ऐसे बनाना होता है आपने, बस ये बना दिया आपने tension. This one is tension T one. अरे इसको टी टू नहीं लिखना, ये सेम है, सेम स्ट्रिंग मतलब सेम टेंशन। यहाँ टी वन लिखना है, यहाँ पे आपने टी वन लिखना है, टी टू लिखना है, ये भी आपका टी टू है, तो दिस इज नॉट डिफरेंट, ठीक है। अब ध्यान से मैं एक चीज़ करने वाला हूँ, आपको पता होना चाहिए पहली बात तो ये कि ये एंगल कितना होगा, ठीक है। हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल या वर्टिकल के साथ एंगल, किसी के साथ भी आपको मालूम हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं हॉरिजॉन्टल के साथ ही एंगल अगर आपको पूछूँ कितना एंगल है तो आपको पता होना चाहिए कि हॉरिजॉन्टल के साथ इसका एंगल है, अम, 53 डिग्री। हॉरिजॉन्टल के साथ इसका एंगल है 53 डिग्री, आपको आना चाहिए। यू कैन सी यहाँ पे आपको राइट ट्रायंगल दिखाई दे रही है बनता हुआ, इसलिए मुझे टी टू का एंगल पता चल गया कि हॉरिजॉन्टल के साथ हर फोर्स का आपको हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल के साथ एंगल चाहिए होगा। जैसे ये टी वन बड़ा अच्छा है क्योंकि मुझे सीधा सीधा दिखाई दे रहा है, ये हॉरिजॉन्टल ही है, कोई एंगल का पंगा नहीं, ठीक है। ये मेरे को डायरेक्ट नीचे नजर आ रहा है, कौन सा, इसका अपना M G, M G force जिसकी वजह से ये नीचे जाएगा, 50 न्यूटन, जी की वैल्यू 10 ही लेंगे अभी हम, ठीक है, 50 न्यूटन। तो यहाँ पे मैंने ये सारी फोर्सेस बनाई, इसको बोलते हैं free body diagram. Free body diagram आप 5 केजी अगर मैं बनाऊँ, मैं किसी की भी बना सकता हूँ, किसी भी सेक्शन किसी पॉइंट पे भी बना सकता हूँ। तो मेरा वैसे भी 5 केजी एक पॉइंट है, तो 5 केजी पे अगर मैं सारी फोर्सेस दिखाऊं तो ये आ गई आपकी टी वन, ये आ गई आपकी 50 न्यूटन, और यहाँ एक फोर्स टेढ़ी है, ये टी टू। यस फोर्स है, ये सब न्यूटन है, ये टेंशन आल्सो और न्यूटन, ये सब टेंशन तो मैंने आपको बताया था ये कॉन्टैक्ट फोर्सेस हैं। And this one is T two. तो this is the free body diagram of 5 K G mass. 5 K G mass की ये, ये आपकी, um, uh, फ्री बॉडी डायग्राम है, ठीक है। ये तीनों फोर्सेस मैंने एक जगह दिखा दी। इसको और बेटर वे में बताऊं आपको तो 5 के जी मास मैंने आपको बोला पॉइंट मास है, चाहे आपको वो डब्बे जैसा नजर आ रहा है, बट आपने उसको ऐसा उसके डायमेंशन लेने ही नहीं, तो मेरे लिए ये इररेलेवेंट है ये जो मास बना हुआ है यहाँ, ठीक है। तो इसलिए मैं इसको पॉइंट दिखाऊंगा, मेरे को जरूरत ही नहीं है इसको ऐसा दिखाने की। तो मैं इसी डायग्राम को देखो अब कैसे बनाऊंगा, आपने ये भी बना लेनी है अभी क्योंकि फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं हम, तो फिर बाद में इसको बना लेना ऐसे देखो जैसे मैं बताऊंगा, ठीक है। देखो इस पॉइंट पे तीन फोर्सेस, एक आपकी ये टी वन, ये आपका this one is, this one is, this one is 50 newton, ये आ गया आपका एक्सिस है, ये येलो कलर की जो बना रहा हूँ ये एक्सिस है, इसके ऊपर ये आएगा, ये आ गई आपकी एक्सिस है, येलो कलर की जो है वो एक्सिस है, एक्सिस के ऊपर ये ना फिफ्टी फिफ्टी और ये, लेकिन एक टेढ़ी है फोर्स, उसको मैं बना रहा हूँ T two, T two fifty three degree. कोई बोले नहीं लिखना सर मैंने 53 डिग्री, वो इधर 37 लिख सकता है, वो ऐसे देख सकता था इसको कि ये देखो ऑल्टरनेट एंगल्स बन रहे हैं सर, तो यहाँ पे थ-, कितना आएगा 37 डिग्री, वैसे बना ले 53 डिग्री बना, एक ही बात आती है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई कुछ नहीं फर्क पड़ता, ठीक है। ये सब हमने बना लिया। अब मुझे ये टी टू नजर आ रहा है। अब वर्टिकल, अब आपने क्या करना है, जो टेढ़ा है ना इनमें से, टेढ़ा इन द सेंस की जो ना हॉरिजॉन्टल है ना वर्टिकल है, जो ना हॉरिजॉन्टल है ना वर्टिकल है, उसके दो कंपोनेंट बना देने हैं, उसके दो कंपोनेंट बना देने जो मुझे क्लियरली नजर आ रहे हैं। आओ देखें, मैं टी टू के दो कंपोनेंट बना रहा हूँ ग्रीन, ग्रीन कलर में। ये बन गया आपका T two cos fifty three, ये बन गया T two sine fifty three. अब जब मैंने इसके कंपोनेंट बना लिए ना, अब आप देख सकते हो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल वालों को हॉरिजॉन्टल के साथ कंपेयर करो, वर्टिकल वालों को वर्टिकल के साथ। ये EQUILUBRIUMA में है, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है फ्री बॉडी की डायग्राम में, मैंने तब आपको बताया। यहाँ एक्सेलरेशन है ही नहीं, ना हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ना वर्टिकल डायरेक्शन में, इसलिए हॉरिजॉन्टल वाला भी इक्वल टू जीरो, वर्टिकल वाला भी इक्वल टू जीरो। तो कैसे लिखोगे आप, T two sine fifty three T two sine fifty three, कितना साइन फिफ्टी थ्री कितना होता है, four by five, four by five T two. देखो एक इक्वेशन मैं वर्टिकल वाली लिख रहा हूं पहले, four by five, four upon five T two minus fifty equal to zero. ये पहले भी आपको बताया, टी टू निकल गया यहां से या नहीं, टी टू इक्वल टू क्या आ गया, fifty into five, fifty into five upon four, two fifty upon four, one twenty five upon two, sixty two point five, तो सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आ गया आपका T two, sixty two point five newton, ये आ गया टी टू। टी वन कैसे निकालें, हॉरिजॉन्टल की लगाओ, क्या लिखोगे, टी वन माइनस, अब टी टू है ना आपके पास, अब टी टू है तो मजे करो, ठीक है, तो ये लो T one minus three by five T two, T one minus three by five T two equal to zero, equal to zero ही आना EQUILUBRIUM वालों में, इधर कोई एक्सेलरेशन नहीं है, बॉडी चल ही नहीं रही है, स्टेशनरी है, स-, स-, आपका EQUILUBRIUM में है, EQUILUBRIUM में है तो एफ नेट, एफ एक्स नेट भी जीरो, मतलब हॉरिजॉन्टल वाला फोर्स भी जीरो, वर्टिकल वाली फोर्स भी इक्वल टू जीरो, ठीक है। ऊपर वाले को फोर्स को हम पॉजिटिव लेंगे, नीचे वाली फोर्स को हम नेगेटिव लेंगे, कोई डरने वाली बात नहीं, एक्सेलरेशन है ही नहीं, ठीक है। तो ये आ गई आपकी इक्वेशन एक, ठीक है। यहां पे आपको किसकी वैल्यू मालूम है पहले से, टी टू की वैल्यू मालूम है, टी टू की वैल्यू डाल दो sixty two point five, sixty two point five जब वैल्यू डालोगे उसकी तो उसको डिवाइडेड बाय फाइव करोगे तो आंसर क्या आएगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है, जितना भी आएगा sixty two point five divided by five कितना आएगा, आ, कितना था इसकी वैल्यू कितनी थी, two fifty upon two, one twenty five upon two, one twenty five upon two, तो वन ट्वेंटी फाइव अपॉन टू तो सेवेंटी फाइव अपॉन टू आ गई इसकी value, seventy five upon two, seventy five upon two, ये आ गया आपका टी वन, तो T one will be equal to seventy five upon two, ये लिख लेना आप, ठीक है। तो ये आपकी कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन पे हम बात करेंगे तो फिर हम क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे, मैं पहले बता देता हूँ। तो T one equal to seventy five upon two, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। ये एक सिंपल सी प्रॉब्लम थी जिसमें कोई डिफिकल्टी आपको आनी नहीं चाहिए। सेम क्वेश्चन है ये, this is the same question, उसी की मैंने फ्री बॉडी डायग्राम दोबारा बना के रखी है। मेरा फाइव के जी का मास यहाँ है, this is five के जी मास, जो जिसकी, जिसकी डायमेंशंस पॉइंट मास की तरह है, इसलिए उसको टेंशन नहीं लेनी मैंने। लेकिन मैं यहाँ पे इसी क्वेश्चन को एक डिफरेंट मेथड से करूंगा जिसका नाम है लैमीज थ्योरम। इसको मैं लैमीज थ्योरम से करने वाला हूं, आप ध्यान देना जरा कैसे, ठीक है, आप ध्यान दोगे जरा कैसे। लैमीज थ्योरम मैं सिखाने जा रहा हूं आपको। लैमीज थ्योरम की पहली कहानी ये है कि उसमें आपको फोर्सेस कितनी चाहिए, तीन, तीन से ज्यादा फोर्सेस होंगी तो आप नहीं कर पाओगे, तो only three forces are there. तो यहां पे तीन ही फोर्सेस हैं, तो तीन फोर्सेस के लिए ये बड़ा इजीली किया जा सकता है लैमीज थ्योरम को, जरा आप देखना कैसे। अगर तीन फोर्सेस हैं मेरे पास इस तरह की, और तीनों फोर्सेस के मुझे एंगल मालूम है, अल्फा, बीटा और गामा, उनके बीच में ऐसे एंगल हैं। ये let it be F one, F two, F three. तो लैमीज थ्योरम कैसे लगाई जाती है, ध्यान देना। F one upon sine, sine के साथ एंगल लिखना है, पता कौन सा? एफ वन के सामने वाला एंगल कौन है? वो इन दोनों के बीच का, मतलब एफ वन का जब एंगल लिखना है, एफ वन के नीचे जब साइन के साथ एंगल लिखना है, तो कौन सा एंगल लिखना है जो एफ टू और एफ थ्री के बीच में होगा? कितना है यहां? Alpha equal to F two upon, अब आप कौन सा एंगल ढूंढोगे एफ टू अपॉन के लिए? एफ वन और एफ थ्री के बीच का एंगल, एफ वन और एफ थ्री के बीच का एंगल कौन सा है? बीटा, तो sine beta equal to F three upon F one और एफ टू के बीच का angle sine gamma, sine gamma. तो ये सिंपल सी इसकी कहानी है, ये यूज करो, इस इक्वेशन को यूज करके आप कुछ भी सॉल्व कर सकते हो। और मैं बताऊं कैसे। देखो यहां पे भी मेरे पास तीन फोर्सेस हैं, टी वन, टी टू और फिफ्टी न्यूटन। तो सबसे पहले मैं लिखूंगा, सबसे पहले मैं लिखूंगा फिफ्टी अपॉन, कौन सा एंगल लेना है फिफ्टी अपॉन, फिफ्टी के सामने टी वन और टी टू के बीच का एंगल ये है ninety plus thirty seven, sine ninety plus thirty seven. ये दूसरा मेथड है उसी क्वेश्चन को करने का। Equal to, equal to T one upon, T one upon कितना एंगल है ये, मैं लिखता हूं साइन वन एटी माइनस थर्टी सेवन, कुछ भी लिखो, नाइनटी प्लस फिफ्टी थ्री भी लिख सकते थे आप, एक ही बात है वो। क्या लिखा आपने? One eighty minus thirty seven, ninety plus fifty three भी लिख सकते थे, एक ही बात है वो, कुछ नहीं प्रॉब्लम है। Equal to T two upon sine ninety, T two upon sine ninety. जब ये तीन इक्वेशंस आपने लिख ली, उसके बाद अब आप क्या करोगे, वन बाई वन उठा लो। तो ये साइन नाइनटी तो वन होता है, इसलिए उसको लिखने की भी जरूरत नहीं है, आप ऐसे नहीं काटना, आप नेक्स्ट स्टेटमेंट में, नेक्स्ट लाइन में लिखना। तो टी टू, इसकी वैल्यू निकाल लो, sine ninety plus thirty seven, sine ninety plus thirty seven is sine thirty seven, ठीक है, साइन थर्टी सेवन। और ये क्या है, ये साइन वन एटी माइनस ये आएगा cos thirty seven, I am sorry, this is cos thirty seven, क्योंकि नाइन्टी है ना, तो नाइन्टी है तो नाइन्टी प्लस थर्टी सेवन क्या, ninety plus theta cos theta होता है, ninety plus theta cos theta होता है, और one eighty minus theta sine theta होता है। तो ये आएगा साइन थर्टी सेवन, जो टी वन के नीचे आएगा वो साइन थर्टी सेवन आएगा। तो your equation will look like, देखना जरा आपकी इक्वेशन कैसी लगेगी। तो आपने ये इक्वेशंस लिख दी, यहाँ पे मैं लिख दूंगा फिफ्टी अपॉन, फिफ्टी अपॉन क्या लिखना है, फोर बाई फाइव, तो वो उल्टा हो जाएगा मल्टीप्लाई के लिए। टी वन इंटू क्या लिखना है, Five by four by five होता है ना, तो sine thirty seven three by five, तो फाइव बाई थ्री हो गया, ठीक है, इक्वल टू टी टू, खत्म हो गया क्वेश्चन। यहाँ से आपका आंसर निकल जाएगा। पहले इन दोनों को उठा लो, ठीक है, टू फिफ्टी अपॉन फोर पहले भी हमने वैल्यू निकाली थी, ठीक है। फिर जब आपको ये निकल गया, फिर आप इसको और इसको उठा लो, यहाँ से भी आपकी वैल्यू आ जाएगी, वही वैल्यूज आएंगी जो पहले आई थी, डोंट वरी, सेम आंसर आएगा, कोई फर्क, फर्क नहीं पड़ेगा इसमें और इसमें, ठीक है। तो इसको अच्छे से सीख लो अपने पास। This is the next problem, और इस प्रॉब्लम के अंदर तुम देख सकते हो कि लगभग सेम प्रॉब्लम है, टेंशन्स दो हैं इधर, तीन टेंशन्स हैं, देखो टी वन कोई लिखने की जरूरत नहीं है उधर, T two and T three. लेकिन जब मैंने ब्लॉक बनाया ना ये थर्टी के जी वाला, तो मैंने देखा इधर इसको नीचे फोर्स लग रही है एक thirty newton, three hundred newton, I am sorry, three hundred newton M G, और, और एक टेंशन लग रही है ऊपर। ये देखो जब मैं ब्लॉक की बनाऊंगा टेंशन तो ऐसी आएगी, ठीक है। तो ये टेंशन लगी टी थ्री। इधर से क्लियर कट नजर आ रहा है कि ये EQUILUBRIUM में एक्सेलरेशन मैंने आपको पहले ही बोला कितना है, जीरो। तो यहां पे डायरेक्ट नजर आ रहा है T three equal to three hundred, T three minus आपने ऐसे लिखना है, T three minus three hundred equal to zero. तो टी थ्री इक्वल टू क्या नजर आ रहा है, थ्री हंड्रेड। तो इसलिए टी थ्री डायरेक्ट देख के नजर आ रहा है हमें कि थ्री हंड्रेड के बराबर है, फाइन। तो टी थ्री की वैल्यू हमें पता चल गई। फिर हम क्या करें टी वन और टी टू निकालने के लिए, तो टी वन और टी टू निकालने के लिए व्हाट वी डू, हम क्या करेंगे, हम इसको ऐसे बनाएंगे, देखना टी वन वही वही डायग्राम, अपनी फ्री बॉडी डायग्राम, ये ये और ये, इसको सीधा लिख देंगे थ्री हंड्रेड न्यूटन। सिंपल प्रॉब्लम भी बिल्कुल सेम वैसी प्रॉब्लम बन गई जैसी हमने अभी थोड़ी देर पहले की, विद डिफरेंट एंगल्स। अब देखो एंगल की बात अगर करूं तो आपको पता है बड़े अच्छे से कि ये थर्टी सेवन डिग्री एंगल ही होगा, अल्टरनेट एंगल्स। अगर ये सब नहीं आता ना, अल्टरनेट कॉरस्पॉन्डिंग, आपको राइट ट्राइंगल की कहानी, अगर आपको साइन थीटा कॉस थीटा नहीं आता है और आपने कसम खाई है हम नहीं पढ़ेंगे, फिर नहीं हो पाएगा ये सब, ये इंपॉसिबल है, मैं आपको पहले बता देता हूँ, फिर नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये आ गया थर्टी सेवन डिग्री, और फिर ये आपकी फोर्स है टी टू, ये आ गया आपका टी वन। टी टू के दो कंपोनेंट बनाओ, T two sine theta, T two cos theta, ठीक है। Sine cos thirty seven, cos thirty seven कहाँ आएगा, यहाँ आएगा, साइन थर्टी सेवन कहाँ आएगा, ऊपर आएगा, ठीक है। फिर T one equal to this, three hundred equal to this, equation solve करो, आंसर आ जाएंगे, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें, आपको पूछने की जरूरत भी नहीं है मुझसे कि इसको कैसे करेंगे। Next question, this is your next problem. इसमें भी आपने T one T two find करना है, एंगल्स आपको दिए हैं, मैंने बनाए नहीं, एंगल्स दिए हैं आपको, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, angles are given to you, ठीक है। ऐसे दिए हैं एंगल इसने, हॉरिजॉन्टल के साथ ये भी एंगल दिया है, ये भी एंगल दिया है। This one is 53 degree and this one is 37 degree, ठीक है। बिल्कुल सेम प्रॉब्लम है, आपको मालूम है ये, ये भी एक यहाँ पे रोप है, स्ट्रिंग है, बट उसकी टेंशन आपको मालूम है 400 न्यूटन है। मैंने अभी सिखाया आपको कैसे निकालना है, ठीक है, ब्लॉक अलग से लेके और ये सब बिल्कुल सेम प्रॉब्लम है। ये आपका टी टू मान लो, इसको टी वन मान लो, एक्सपेक्टेड है कि टी वन टी टू आप दोनों निकाल के दोगे हमें। कैसे निकालोगे? T two cos fifty three, T two sine fifty three, ऐसे करके आपकी डायग्राम बनेगी, ठीक है। ये आप खुद करोगे, मैं कुछ नहीं बताऊंगा इसमें। T two sine fifty three, T two cos fifty three, T one cos 53, T one sine thirty seven, sorry T one cos thirty seven, T one sine thirty seven और ये 400। खत्म, खत्म, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। इन दोनों का सम, ये कौन कौन थे? T two, T two sine fifty three, T one sine thirty seven add होके इक्वल टू 400 के बराबर है। या ऐसे लिखो T two, T two sine fifty three plus T one cos, sorry T one sine thirty seven is minus four hundred equal to zero, एक ही बात होती है वो, ठीक है। आपको सिखाया मैंने, ये क्वेश्चन खुद आप करोगे, मैं कुछ नहीं बताऊंगा इसमें, नथिंग, मैं कुछ नहीं बताऊंगा, ये आप सब। This is the next problem. थोड़ी देखने में बड़ी लग रही है, है बिल्कुल कॉन्सेप्ट वही है, कोई घबराने वाली बात नहीं है, सिर्फ इक्वेशंस की कहानी है, नथिंग एल्स, ठीक है। आपको इसमें सारी टेंशन्स आपको पता है, आ, मैं आपको बना देता हूँ टेंशन्स इसमें, मैं आपको टेंशन सारी बना के देता हूँ। ये देखो यहाँ पे इस पॉइंट की बात कर रहा हूँ पहले मैं, ठीक है। यहाँ पे इसके नीचे ये, ये फोर्स है, ये फोर्स को कन्वर्ट करना है, टेन के जी लिखा हुआ है तो इसको हंड्रेड न्यूटन लिख देना है, ठीक है। टेन के जी को हंड्रेड न्यूटन लिख देना है। ये देखो यहीं पे बना लो, कोई बस सेपरेट बनाने की जरूरत थोड़ा ना है। ये लो, सारे एंगल आपको गिवन होने चाहिए, सारे एंगल आपको गिवन होने चाहिए। ये एंगल लिखा नहीं है यहाँ, सिक्सटी डिग्री एंगल है, ये गिवन है, गिवन है, मैं नहीं लिख रहा हूँ अपनी मर्जी से। Sixty degree is given to you, ठीक है, सिक्सटी डिग्री गिवन है। फिर उसके बाद आपका ये आ गया आपका क्या, T one, this one is T two, this one is three three, ठीक है। फिर उसके बाद ये आ गया टी फोर। अब आपको दो डायग्राम्स बनानी पड़ेंगी, एक से काम नहीं चलेगा, एक इधर, एक इधर कंसिडर करो, एक इधर कंसिडर करो, ठीक है, एक इधर कंसिडर करो, एक इधर कंसिडर करो। एंगल्स आपको दिखाई देने चाहिए, क्या क्या एंगल्स हैं उसके बेसिस पे है। मैं पहले आपको ये नीचे वाला पॉइंट है ना, पॉइंट बी, और ये ऊपर वाला पॉइंट है पॉइंट ए। मैं पॉइंट बी की डायग्राम आपको दिखाता हूं कैसी बनेगी। पॉइंट बी की, हम्म? तीन फोर्सेज हैं इधर दिख रही हैं सामने, टी थ्री टी फोर और टी थ्री टी फोर और, टी थ्री टी फोर और three fifty newton, T three T four three fifty newton. इसको थ्री फिफ्टी न्यूटन क्यों बोल रहा हूं आपको समझ आना चाहिए, टेन से मल्टीप्लाई करके, M G mass into acceleration से ग्रेविटेशनल फोर्स मिलती है, क्योंकि उसकी एक्सेलरेशन डेफिनेट है, ten metre per second square, nine point eight होती है, टेन हम लेते हैं कैलकुलेशन की सिंप्लिसिटी के लिए, ठीक है। तो डायग्राम देखना बी पॉइंट पे कैसी बनेगी।
थ्री फिफ्टी, ठीक है। टी फोर एंगल कितना होगा, ये वाला फोर्टी फाइव होगा, आपको निकालना आना चाहिए। ये हो गया टी फोर, इसका एंगल फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। फिर उसके बाद टी थ्री, टी थ्री का एंगल कितना होगा, ये वाला हॉरिजॉन्टल के साथ थर्टी डिग्री, आपको निकालना आना चाहिए टी थ्री का। और टी थ्री कहाँ है, टी थ्री यहाँ है, यस देखो ना, नहीं नहीं नहीं, sorry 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 sorry, ये टी थ्री यहाँ बनाना है मुझे, दोनों साइड बनाना होता है ना, जब बी पॉइंट लेना तो ये वाला टी थ्री लेना, ग्रीन वाला, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल ध्यान देना, गलती नहीं कर देना। ये मैंने गलत किया है, ये वाला नहीं, ये वाला, ये तो टी थ्री ठीक है, ये टी थ्री ठीक है, ये इधर जाएगा, ठीक है, और ये angle is thirty degree, horizontal के साथ एंगल थर्टी डिग्री है, वर्टिकल के साथ सिक्सटी है, which is this T three, fine. अब मैं दो इक्वेशंस लिखता हूं यहां से डायरेक्ट देख के आपको आना चाहिए। मैंने एक लिखा टी थ्री साइन थर्टी, कहां है टी थ्री साइन थर्टी, यहां, minus three fifty equal to zero, मैंने सीधा लिख दिया equal to three three fifty, ठीक है। तो सीधा लिख दिया, तो सीधा लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो सीधा सीधा आ गया ये टी टू, क्या लिखा, T three sine thirty, T three sine thirty equal to three fifty, ये आ गई फर्स्ट इक्वेशन, यहाँ से टी थ्री डायरेक्ट निकल गया, फाइन। फिर मैं दूसरी इक्वेशन पे आया, फिर मैं दूसरी इक्वेशन पे आया तो वहां पे मैंने ये पहले बी पॉइंट ही क्यों लिया, ए क्यों नहीं लिया, ए पे चार फोर्सेज है ना, तो इसलिए मैंने कहा ज़्यादा ईजी रहेगा, पहले टी थ्री निकाल, पहले आप ये निकाल लो, टी थ्री टी फोर निकाल लो। टी फोर की कहानी बताऊं, नहीं T three, T, T three, ओ गलत किया, गलत किया, गलत किया, sorry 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 sorry, मैंने ये लिया ही नहीं, हम्म, बिल्कुल गलत किया। दो कंपोनेंट आने थे ना यहाँ, T three sine, T three sine thirty और T four sine forty five, दो आएंगे ना यहाँ, मैंने एक ही लिया था, सॉरी। तो क्या आएगा, टी थ्री साइन थर्टी, मैं वैल्यू लिख देता हूँ, T three sine thirty plus T four sine forty five minus three fifty equal to zero, equal to three fifty लिख दो, ठीक है।
अब दूसरी इक्वेशन क्या आएगी? ये आएगी T three cos T four cos sine लिख कॉस लिख लो। T four cos forty five equations की काम है, सिर्फ़ ऐसे ही ज़बरदस्ती लंबा किया हुआ क्वेश्चन है। आपने कैलकुलेशन मैंने आपको बोला कैलकुलेशन करनी नहीं आती है तो फिर तो वैसे भी ये क्वेश्चंस नहीं करने चाहिए। बाकी आपको कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए। सिर्फ़ ये थोड़ा लंबा किया है इन्होंने इक्वेशन दो ए और बी दो पॉइंट्स लेके। मैंने इसलिए करवाया आपको कि आपको थोड़ी सी क्लैरिटी आ जाए, कभी ऐसा भी आ जाए तो कैलकुलेशन हार्ड है बट कॉन्सेप्ट तो वही है ना। कॉन्सेप्ट थोड़ा डिफरेंट है। ठीक है? T four one by two क्या है लिखा मैंने? ये जो इसका कंपोनेंट यहाँ। T four cos forty five minus T three minus T three क्योंकि टी थ्री का कॉस इधर है, ठीक है? Minus T three cos thirty equal to लिख दो इक्वल टू ज़ीरो है ना तो मैं इसको माइनस वाले को उधर ले जाता हूँ, क्या बनेगा? टी थ्री या माइनस ही लिख दो, ठीक है। Minus T three cos cos की वैल्यू कितनी है? Root three by two equal to zero. अब आप बड़े इजीली देख सकते हो ये दो इक्वेशंस 1 एंड 2 जो मेरी एक ऊपर वाली इक्वेशन है और एक नीचे वाली इक्वेशन है, इन दोनों को यूज करके, ठीक है, कैलकुलेशंस खुद करो प्लीज, मुझे चेक भी मत कराओ, मैं नहीं देखना चाहता। आपको कॉन्सेप्ट डिफरेंट अगर डिफिकल्टी आएगी तो you can ask me, but concept में अगर डिफिकल्टी नहीं है तो मैं इसमें कोई आपकी हेल्प नहीं करने वाला, ठीक है। तो दो इक्वेशंस बनेंगी टी थ्री टी फोर की, you have to solve them, ठीक है, वो आपकी मर्जी, आप जैसे मर्जी सॉल्व करो, आपको आना चाहिए सॉल्व करना ये, ठीक है। तो सॉल्व करना आपको आना चाहिए। टी थ्री और टी फोर दोनों वैल्यू यहाँ से निकल गई। फिर मैं किसको उठाऊँगा? ए को। फिर मैं किसको उठाऊँगा? ए को, ए पॉइंट को। तो ए पॉइंट पे भी ऐसे ही कंपोनेंट बनाऊँगा, दो इक्वेशंस लिखूँगा, एक हॉरिजॉन्टल वाली हो गई, एक वर्टिकल वाली। उसमें टी थ्री अब मुझे मालूम होगा क्योंकि मैं टी थ्री निकाल के आया हूँ। तो अननोन कौन से होंगे? दो, टी वन और टी टू निकल जाएँगे। सेम प्रोसेस, सेम प्रोसेस। आओ डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा। ये देखो, पहले सबसे पहले मैंने आपको ना ये बड़ी सी डायग्राम बना के दूँगा कि आपको क्लैरिटी हो जाए ए और ज्यादा। टी थ्री के मैंने दो कंपोनेंट बनाए। टी थ्री बेसिकली आपका इस तरह से था, नीचे की तरफ था ना, पॉइंट ए से बात कर रहा हूँ, पॉइंट ए के मैं फ्री बॉडी बना के दे रहा हूँ आपको, जहाँ फोर्सेज आपको रिप्रेजेंट करके दे रहा हूँ। तो टी थ्री जब ऐसे है तो उसके दो कंपोनेंट ऐसे ही बनेंगे। एंगल आपको 60 डिग्री ये वाला गिवन था, इसलिए जिसके साथ एंगल होता है वो कॉस होता है, तो इसलिए ये कॉस आ गया, ये साइन आ गया। इसे याद नहीं रख लेना कि वर्टिकल साइन होता है और वो कॉस होता है, एंगल के साथ डिपेंड करता है वो, ये आपको बताया हुआ है मैंने पहले ही, ठीक है। तो ये मैंने टी थ्री के दो कंपोनेंट बनाए। अब मैं आपको बना के दूंगा किसके, टी टू के। ये आगे टी टू के दो कंपोनेंट, वर्टिकल के साथ एंगल दिया हुआ है थर्टी डिग्री, इसलिए कॉस वर्टिकल में दिखाई दे रहा है। T two cos thirty, T two sine thirty, ये दो आगे टी टू के कंपोनेंट्स। अब टी टू के कंपोनेंट्स के बाद दो सिंपल चीज़ें बची हैं। एक आ गया आपका, मैं आपको बता देता हूँ, एक आ गया आपका ये चीज़ बची है टी वन, और एक आपका बचा है जो सिक्स हंड्रेड न्यूटन नीचे फोर्स लग रही है मास की वजह से, जो सिक्सटी के जी गिवन है उसको हम सिक्स हंड्रेड न्यूटन लिख देंगे, ठीक है। ये आपकी डायग्राम बन गई, दिस इज द डायग्राम। अब आपको करना ही कुछ नहीं है, अब, अब तो कुछ नहीं बचा ना, ये अब जिसको पता चल गया, ये भी मुश्किल नहीं है, इसके आगे भी मुश्किल नहीं है फ्रैंकली स्पीकिंग। टी थ्री की वैल्यू आपको पहले से कैलकुलेट करके आए होगे क्योंकि आपको पहले से मालूम है वो। इक्वेशंस मैं बता देता हूं, आप ध्यान से जरा सुन लेना। T two cos thirty minus six hundred minus this equal to zero, ये बन गई। टी थ्री की वैल्यू इसमें से पता है, टी टू निकल गया, इसी इक्वेशन से टी टू निकल गया, कोई टेंशन ही नहीं। दोबारा बोलता हूं, टी टू कॉस थर्टी ऊपर है इसलिए प्लस, माइनस सिक्स हंड्रेड नीचे है minus, minus T three cos sixty equal to zero. EQUILUBRIUM वाली प्रॉब्लम्स में इक्वल टू जीरो आता है because no acceleration is here. फिर दूसरी इक्वेशन क्या आएगी, T two sine thirty plus T three sine sixty minus T one equal to zero. तो ये आपकी दो इक्वेशंस बनी, जिसमें से टी थ्री आपको पहले से मालूम है, टी वन और टी टू इन दो इक्वेशंस को यूज करके आपको आना चाहिए। मैंने एक एक चीज इसमें बता दी हुई है, अब मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें कोई डिफिकल्टी होनी चाहिए। Thank you, thank you very much.